Hello guys, welcome back to my channel. मेरे चैनल को देखते रहने के लिए धन्यवाद। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो मेरा ये वीडियो है ये मेनली एक ट्रैवल ब्लॉग के ऊपर है, जो मैं हाल ही में घूमने गया था mahabaleshwar. mahabaleshwar एक जगह है महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र में ही है, मुंबई से 250 किलोमीटर्स है। और आप बसेस चूज़ कर सकते हैं, वहाँ ट्रेन जाती नहीं क्योंकि mahabaleshwar एक प्योर hill station है। तो आप बस ले सकते हो। 50 किलोमीटर्स अराउंड 6 to 7 hours लगता है। ओवरनाइट जर्नी आप कर सकते हैं mahabaleshwar जाने के लिए। और इस वीडियो में मैंने हर जगह पे टाइटल्स दिए हैं। वो टाइटल्स आपको ये बताएंगे कि मैं कौन से कौन सी जगह पे जा रहा हूँ, क्या क्या देख रहा हूँ और कितने बजट में मैंने होटल पे, कितने बजट में मैं होटल में रह रहा था, या फिर तो बस की फेयर कितनी है। जहाँ तक हो सका मैंने टाइटल्स पे लिखा है, मैंने ट्राई किया है चीज़ों को समझाने के लिए। तो आप देखिए, मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो अगर आप इस ट्रिप पे जा रहे हो तो मैं आपको एक चीज़ रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप इस ट्रिप के लिए कम से कम 2 से 3 दिन का समय लेकर जाइए, क्योंकि mahabaleshwar में देखने लायक काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप एक दिन में बिल्कुल भी कवर नहीं कर सकते हो। कम से कम 2 से 3 दिन आपके हाथ में होना चाहिए। मैं 2 दिन लेके गया था, मैंने काफ़ी सारी चीज़ें कवर की है, बट स्टिल मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अभी भी काफ़ी सारी चीज़ें मिस कर दी हैं mahabaleshwar में। और हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात, mahabaleshwar अगर आप जा रहे हो तो उसका जो सबसे प्रॉपर और सबसे ज़्यादा अच्छा टाइमिंग होता है वो होता है अक्टूबर से लेके जनवरी का टाइमिंग, क्योंकि इस टाइम में जो स्ट्रॉबेरीज होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ग्रो होते हैं, क्योंकि वो जो क्लाइमेट होता है वो ठंडा भी नहीं होता बहुत ज़्यादा और ना ही बहुत ज़्यादा गर्म होता है। तो वो सबसे ऑप्टिमम टेम्परेचर और ऑप्टिमम मंथ्स होते हैं। तो आप ट्राई कीजिए कि आप अक्टूबर से जनवरी के बीच में mahabaleshwar विज़िट करें। तो चलिए मेरा वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखिए कि आपको कैसा लगता है।
ये एक छोटा सा बैग है जो मैंने पैक कर लिया था, अपने सारे सामान रख दिए थे और मैं बिल्कुल रेडी था mahabaleshwar के ट्रिप के लिए। तो चलिए हम निकल चुके हैं mahabaleshwar जाने के लिए और ये ऑन the way थाने से है जो मैं अभी जा रहा हूँ तीन हाथ नाका, जहाँ से मुझे अपनी बस बोर्ड करनी है। मैंने नीता बस चूज़ किया था क्योंकि मुझे इसकी रेटिंग बहुत अच्छी लगी और ये वन ऑफ the best और अफोर्डेबल एंड लग्जरियस बस है और काफ़ी सस्ती भी है। तो यहाँ हम आ गए पंचगनी बस स्टॉप। सुबह पहुँचे हम लोग और ये पंचगनी का बस स्टॉप है, इस तरह का दिखता है। और कोई भी बसेस आप कहीं से भी आएंगे तो पंचगनी के इसी एरिया में वो बस रुकेगी। वहाँ से हमने कैब लिया और हम आए अपना होटल पे जो हमने बुक किया था, Mozar's Palace. आप देख सकते हैं कि कितना शानदार होटल है। इनके रूम्स आप देख सकते हैं कितने लग्जरियस है। मैंने डिलक्स रूम बुक किया था ओयो से और मुझे 1300 रुपीज़ में मिला था। ये सेकेंड रूम है, इनका व्यू आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार है।
इसके साथ जो अटैच बाथरूम है वो भी काफ़ी बड़ी है, बहुत स्पेशियस भी है और इसका हॉल भी काफ़ी शानदार है। सोफ़ा सेट है और म्यूजिक सिस्टम सब कुछ, और खाना भी इनका काफ़ी अच्छा था। हम सुबह सुबह 9 बजे निकले और हमने कैब बुक की थी, होटल वालों से ही हमने कैब बुक करवाई थी। और अब हम जा रहे हैं काफ़ी सारे पॉइंट्स कवर करने के लिए। तो उसमें से मैं कुछ मेन मेन पॉइंट्स को ही कवर किया है और इस वीडियो में ऐड किया है, जो आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं और इस पॉइंट्स को बोलते हैं Kate's Point. तो यहाँ से मैंने व्यू भी लिया है और एक काफ़ी काफ़ी सुंदर जगह है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके का ये पॉइंट है, बहुत ही ज़्यादा शानदार है। अब हम यहाँ से आगे चलेंगे जहाँ पे Echo Point है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि हम कुछ भी बात करते हैं या कुछ भी जोर से चिल्लाकर बोलते हैं तो वो हमें खुद फिर से वापस सुनाई देती है। तो ये वही पॉइंट है। ये काफ़ी सारी हॉर्स राइड भी होती है। अगर मेरी मानो तो आपको डेफिनेटली एक बार ये हॉर्स राइड ट्राई करना ही चाहिए, क्योंकि बहुत मज़ेदार है और बहुत मज़ा आता है। इसके बाद हम कुछ ही दूर आगे बढ़े थे कि हमको ऊँट दिखाई दिया और उसमें टिकटॉक और पबजी लिखा था। हम वापस आते बगल में ही मुझे एक वाइट कलर का घोड़ा दिखाई दिया जो बहुत ही शानदार लग रहा था और मैंने इस कैमरे में इसको कैप्चर कर लिया। मुझे ये समझ में नहीं आया कि यहाँ पबजी भी लिखा है, शायद आजकल ऊँट भी पबजी खेलने लगे हैं, शायद आने वाला होगा कोई नया अपडेट। और बगल में बहुत सारे वेजिटेबल्स के भी शॉप है जहाँ से आप Raw Vegetables खरीद सकते हैं, I mean सिर्फ खाने के लिए। अब हम आ चुके हैं स्ट्रॉबेरी गार्डन में, जो एक छोटा सा गार्डन था जो हमको हमारे कैब वाले ने लेके गया था। मुझे उस गार्डन का नाम तो याद नहीं है ठीक से, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी गार्डन है। मतलब इसमें बस इन लोगों ने एक सैंपल रखा है कि किस तरह से स्ट्रॉबेरीज को उगाया जाता है, किस तरह से उनकी फार्मिंग होती है। और उन्होंने ये भी बोला है कि ये जो स्ट्रॉबेरीज के पेड़ होते हैं इनको अमेरिका से मंगवाया जाता है, इनके छोटे पौधे इनको आप यहाँ पे नहीं उगा सकते हो क्योंकि वो इस क्लाइमेट में नहीं उगते हैं। उनके पेड़ बेसिकली वो जर्मिनेट यहाँ नहीं करते हैं, तो वो अमेरिका से ही उनके पौधे आते हैं। और उसके बाद इसका कॉन्सेप्ट ऐसा है कि ये गर्मियों के मौसम में, जब mahabaleshwar में गर्मियों का मौसम चलता है, तब इनकी कोई फार्मिंग नहीं होती क्योंकि स्ट्रॉबेरीज अच्छे नहीं होते हैं उस वक्त।
बट जब ठंडियों का मौसम होता है तो स्ट्रॉबेरीज बहुत ज़्यादा अच्छे से उगते हैं। और वहाँ पे हमने एक स्ट्रॉबेरी क्रीम जो वहाँ का फेमस है वो खाया था और ये काफ़ी काफ़ी अच्छा था। I think 150 rupees था इसका कॉस्ट। तो मैं तो डेफिनेटली आप लोग को बोलूँगा कि आप लोग विज़िट करेंगे तो इस तरह के फार्म में तो आप लोग को ये तो ट्राई करना ही चाहिए। और हाँ, उस जो शॉप का नाम था, उस शॉप का नाम कुछ बगीचा कॉर्नर था, तो आप लोग इंटरनेट पे सर्च करके जा सकते हैं। अब हम जा रहे हैं mahabaleshwar टेम्पल पर। तो ये उसका एंट्रेंस है, आप देख सकते हैं गेट है, और वो जो टेम्पल है वो थोड़ा ही ऊपर है, यहाँ चढ़ के जाना पड़ता है ऊपर। तो मैं तो अंदर नहीं गया था, मैंने बस बाहर बाहर वीडियोस लिया है, अंदर तो ले नहीं सकते। तो ये एंट्रेंस है इसका, यहाँ से अंदर जाना पड़ता है, लाइन लगती है और फिर दर्शन होता है। और ये वो टेम्पल है, इस तरीके का दिखता है। इसके अगल-बगल में आपको काफ़ी सारे शॉप्स मिल जाएंगे, काफ़ी सारे शॉप्स मिल जाएंगे। और मैं आपको बोलूँगा कि आप यहाँ से कुछ भी मत खरीदिए क्योंकि यहाँ पे काफ़ी महंगा और काफ़ी प्राइसी है। बेटर है कि आप कोई भी लोकल शॉप या फिर तो कोई भी बड़े शॉप में जाकर, होलसेलर बेसिकली, वहाँ जाकर लीजिए। ये भी एक टेम्पल है दूसरा, तो वहाँ पे आपको सस्ता मिलेगा। उसके बगल में ही ये शॉप मुझे दिखा, जो एक्चुअली यहाँ पे वीडियो करना अलाउ नहीं है, पर मैंने चुपके से वीडियो लिया था लोगों को दिखाने के लिए जिनको हैंड क्राफ्टेड चीज़ें बहुत पसंद है। तो आप बगल में विजिट कर सकते हैं। और जैसे ही आप नीचे उतरोगे तो आपको बिल्कुल नीचे ही सीढ़ियों के सामने ये शॉप दिखेगी। इस शॉप का नाम है लक्ष्मी स्ट्रॉबेरी फार्म। मैंने इस शॉप का वीडियो इसलिए लिया क्योंकि यहाँ पे आपको बेस्ट स्ट्रॉबेरीज 80 रुपीज़ पर केजी में मिलेगा। मैंने इतने सारे स्ट्रॉबेरीज लिए थे, मैंने काफ़ी सारे लिए हैं, ये जस्ट एक सैम्पल है जो मैंने बस वीडियो बनाया था। तो हम घर भी लेके आए थे और ट्रस्ट मी इनके जो स्ट्रॉबेरीज है वो बहुत बड़े भी नहीं है, ये अंकल जो बेचते हैं, लेकिन इतने मीठे हैं। मुझे कहीं मालूम नहीं था कि स्ट्रॉबेरीज मीठे भी होते हैं, मैंने हमेशा सुना है और खाया भी है, तो एक खट्टापन रहता ही है उसमें। ये मंदिर के बगल में पार्किंग और प्लस शॉपिंग। अब हम जा रहे हैं आर्थरसीट पॉइंट।
ये हम पहुंच गए हैं। ये है, यहाँ से आपको आर्थरसीट पॉइंट दिखेगा, लेकिन वो पॉइंट 1 किलोमीटर नीचे है। जिस तरह से इन्होंने बोला है, मैं यहाँ तक नहीं गया हूँ क्योंकि हमारी सच में हालत बहुत ख़राब थी, तो ये बहुत नीचे जाना पड़ता है और फिर जाके आपको वो पॉइंट दिखता है। पर आप अगर वहाँ तक ना भी जा पाओ तो आपको थोड़े ही नीचे कुछ अलग पॉइंट्स भी दिखते हैं जो बहुत ज़्यादा शानदार हैं, उनके व्यूज़ बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। आगे चल के आपको दिखाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये पॉइंट है, ये मैलकॉम पॉइंट बोलते हैं इसको, एक डायनासोर का रूप भी बोला जाता है। तो इसके नीचे और भी सब पॉइंट्स थे जो हमने कवर किया है, लेकिन मैंने इस वीडियो में नहीं रखा है क्योंकि वो काफ़ी नीचे जाना पड़ता है। अब हम जा रहे हैं mahabaleshwar के स्ट्रीट शॉपिंग रोड पे। तो ये एक शॉपिंग स्ट्रीट है mahabaleshwar का। अगर आप सिटी में जाओगे तो आपको इस तरह से काफ़ी सारी स्ट्रीट मिलेंगे। वहाँ पे स्ट्रॉबेरी से लेकर आपके हर तरीके का ज़रूरतमंद चीज़ें से लेकर फैशन की चीज़ों से लेकर बहुत सारी चीज़ें, कपड़ों एंड एवरीथिंग आपको मिलेगा। तो ये रोड में जब मैंने शॉपिंग किया था तो मुझे थोड़ा प्राइसी लगा है और mahabaleshwar काफ़ी प्राइसी जगह है। तो आप एक Budget आपका फिक्स करके जा सकते हो कि इतने Budget में आपको लेना है, और अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप उधर ही छोड़ के आ जाइए क्योंकि काफ़ी प्राइसी है mahabaleshwar. अब हम जा रहे हैं वेन्ना लेक की तरफ। तो ये मैंने विज़िट किया था ये फरवरी मंथ में, तब भी आप देख सकते हो कि काफ़ी टूरिस्ट है यहाँ पे। और तो इसके जो राइट हैंड साइड में वहाँ पे पूरा पार्किंग है और लेफ्ट हैंड साइड में ये आप देख सकते हो Raw Vegetables है और फ्रूट्स है। ये स्टॉल्स है काफ़ी सारे, लेकिन काफ़ी महंगे हैं। मुझे स्ट्रॉबेरीज दिखाई दिए और मैंने इसका वीडियो लिया है, जो आप देख सकते हैं कि कितना मस्त दिख रहे हैं। इससे भी बेटर है जो आगे की वीडियो में आपको दिखेगा। आप देख सकते हैं ऐसा लग रहा है कि पॉलिश किया हुआ है।
यहाँ पे भी काफ़ी सारे हॉर्स राइड है, अगर आप करना चाहो तो यहाँ पे भी आप कर सकते हो। यहाँ का प्राइस मुझे उतना पता नहीं है, I think 100 से 200 के बीच में होगा फॉर 5 से 10 मिनट्स। और ये लेक है, यहाँ पे आप बोटिंग कर सकते हैं। अगर आप एक ग्रुप में जाते हो तो आप डेफिनेटली बोटिंग कीजिए। थोड़ा महंगा है, 500 रुपीज़ है पर बोट का, जो पैडल बोट है, तो उसमें मैक्सिमम 4 पर्सन्स जा सकते हैं। और आपको जो टाइम मिलेगा वो 30 मिनट्स है। अब 30 मिनट्स में आपको वापस आना है, नहीं तो 100 रुपीज़ पर मिनट का चार्ज लगाते हैं ये लोग। ये दूसरा स्ट्रॉबेरीज का मैंने देखा था, जिसके शेप आप देख सकते हैं, ब्राइट है इनका कलर और बहुत ही रेड है और बहुत ज़्यादा ग्लेजी भी है। यहाँ पे रेडिश भी मिलता है, मुझे तो रेडिश बिल्कुल पसंद नहीं है। ये पार्किंग स्लॉट है जो मैं आपको तब आने वक्त दिखा रहा था, और उसके बगल में ही काफ़ी सारे रिफ्रेशमेंट स्टॉल्स भी है। तो चलते हैं हमारा final and the last destination जो है मैप्रो गार्डन, जिसके बारे में हमने बहुत सुना है। और मैप्रो गार्डन को मैंने लास्ट में रखा है, बट आपको मैप्रो गार्डन डेफिनेटली विजिट करना ही है। अगर आप बाकी सारी चीज़ें छोड़ भी रहे हैं फिर भी आपको मैप्रो गार्डन विजिट करना ही चाहिए। मैंने बहुत सारी चीज़ें नहीं कवर किया है, कुछ ही चीज़ें मैप्रो गार्डन में कवर की है, बाकी आप देख सकते हो क्योंकि वहाँ पे कैमरा अलाउ नहीं करते हैं इंडस्ट्रीज़ में या तो बाकी जो मैन्युफैक्चरिंग एरियाज़ है वहाँ पे आप कैमरा नहीं लेके जा सकते हो। तो लेकिन आप मैप्रो गार्डन को अच्छी तरह से एक्सप्लोर कर लेना। यहाँ के फ्लावर्स की बात ही अलग है, इन लोगों ने किस तरह से मेंटेन किया आप देख सकते हैं, और सभी पौधे में फ्लावर्स हैं। यहाँ पे मुझे रॉ स्ट्रॉबेरीज भी दिखे, तो मैंने उसका भी वीडियो बनाया है। रॉ स्ट्रॉबेरीज ऐसे दिखते हैं, पहले इनमें फूल आता है, फिर जाके फूल खिलता है, और फूल गिरने के बाद एक छोटा सा स्ट्रॉबेरी तैयार होता है, और वो 2 मंथ्स में जाके रेड होता है एंड थर्ड मंथ में वो प्लक किया जाता है। यहाँ पे फ्लावर्स के काफ़ी वैरायटीज़ है। फरवरी मंथ में जाने के बावजूद भी मुझे इतने सारे फ्लावर्स के वैरायटीज़ दिखने को मिले हैं।
यहाँ पे एक छोटा सा वाटरफॉल इन्होंने बनाया है जो बहुत सुंदर दिखता है और यहाँ पे आप बैठ भी सकते हो। और इस छोटे से पॉन्ड में इन लोगों ने काफ़ी सारी मछलियाँ भी पाली है। मैप्रो गार्डन की एंट्रेंस फ्री है। अब हम अपने वीडियो के ऑलमोस्ट एंड पर पहुंच चुके हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, अगर आपको लगता है कि मैंने अपने वीडियो में अच्छे शॉट्स लिए हैं, अच्छे प्लेसेस कवर किए हैं, और अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलना, ताकि कोई भी वीडियो मैं अपने फ्यूचर में डालूँ तो आपकी मोबाइल की घंटी सबसे पहले बजे। धन्यवाद।